प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज दिल्ली में पीएम स्वनिधि के लाभार्थियों को करेंगे संबोधित। एक लाख स्ट्रीट वेंडरों को देंगे ऋण। अब तक बासठ लाख से भी अधिक स्ट्रीट वेंडरों को दी जा चुकी है दस हजार नौ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि। पीएम दिल्ली मेट्रो के चौथे चरण में दो अतिरिक्त कॉरिडोर की भी रखेंगे आधारशिला। लाजपत नगर से साकेत जी ब्लॉक तक और इंद्रलोक से इंद्रप्रस्थ तक 20 किलोमीटर से अधिक के कॉरिडोर। भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे पाँच दिवसीय यात्रा पर पहुँचे भारत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से करेंगे मुलाकात। दोनों देशों के बीच रिश्ते प्रगाढ़ करने पर होगा मंथन। एक देश एक चुनाव पर उच्च स्तरीय समिति ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सौंपी रिपोर्ट। रिपोर्ट में दिए गए अहम सुझाव, संविधान में उपयुक्त संशोधन की भी सिफारिश। सीएए को लेकर गृह मंत्री अमित शाह का देशवासियों का आश्वासन, कहा नागरिकता देने का है कानून, छीनने का नहीं। सीएए पर विपक्ष के रवैये पर गृह मंत्री की दो टूक, कानून से किसी कीमत पर समझौता संभव नहीं, वापस नहीं लिया जाएगा सीएए। सीएए पर विवादित बयान को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की चौतरफा आलोचना, बयान को लेकर भड़के हिंदू शरणार्थी, सीएम आवास को घेर कर किया विरोध प्रदर्शन। नमस्कार, मैं हूँ जया सिन्हा। समाचारों में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। शुरुआत करेंगे इस वक्त की अहम खबर के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में आज शाम पीएम स्वनिधि योजना के लाभार्थियों को संबोधित करेंगे। इसके साथ ही प्रधानमंत्री इस अवसर पर एक लाख स्ट्रीट वेंडरों को इस योजना के तहत ऋण भी वितरित करेंगे, जिसमें दिल्ली के 5000 स्ट्रीट वेंडर भी शामिल हैं। महामारी के कारण गहराए वैश्विक आर्थिक संकट के दौरान समाज के हाशिए पर पड़े तबकों या वर्गों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के प्रधानमंत्री के विजन से प्रेरित होकर 1 जून 2020 को पीएम स्वनिधि योजना लॉन्च की गई थी। अब तक देश भर में बासठ लाख से भी अधिक स्ट्रीट वेंडरों को दस हजार नौ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि के बयासी लाख से अधिक ऋण वितरित किए जा चुके हैं। अकेले दिल्ली में दो 32 करोड़ रुपए की राशि के लगभग 2 लाख ऋण वितरित किए गए हैं। ये योजना अब भी उन लोगों के लिए वित्तीय समावेशन और समग्र कल्याण का प्रतीक बनी हुई है जो सदैव ही इससे कमोबेश वंचित रहे हैं। प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम के दौरान दिल्ली मेट्रो के चौथे चरण में दो अतिरिक्त कॉरिडोर की आधारशिला भी रखेंगे। ये कॉरिडोर कुल मिलाकर 20 किलोमीटर से भी अधिक लंबे होंगे और कनेक्टिविटी बढ़ाने एवं यातायात की भीड़ को और भी कम करने में काफी मदद करेंगे। देश के कोने-कोने में चल रहे मेरा पहला वोट देश के नाम अभियान में पहली बार मतदाता बनने वाले युवाओं को जागरूक करने का प्रयास जारी है। देश के अलग-अलग हिस्सों में चल रहे इस अभियान से जुड़ा एक वीडियो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर साझा किया है। आइए आपको दिखाते हैं।
अच्छा की हूँ पर बच्ची नहीं, नहीं हूँ पर कच्ची नहीं, मानो या ना मानो तुम कुछ बड़ा करने की बारी यही, भविष्य देश का लिखने की तैयारी यही।
बचपन से अब तक मेरी माटी ने दुलारा, आज मुझको है मेरे देश ने पुकारा।
आज चल पड़े हैं हम सबके कदम, देश का भाग्य बदलने निकल पड़े हम।
बनेगा देश महान जब वोट करेंगे हम।
मुझको है मेरे देश ने पुकारा, अब चल पड़े हैं हम सबके कदम।
बदलने भाग्य देश का निकल पड़े हैं हम।
हम पहली बार वोट देने वाले हैं।
मेरा पहला वोट देश के लिए।
मेरा पहला वोट देश के लिए। आइए सब मिलकर इस कैंपेन का हिस्सा बने। जय हिंद।
यकीनन अगर इस बार आप पहली बार वोट देने जा रहे हैं तो याद रखिएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज सिख नव वर्ष के शुभारंभ पर शुभकामनाएं दी। प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, सिख नव वर्ष के शुभारंभ पर शुभकामनाएं। वाहेगुरु की असीम कृपा सभी जीव जगत को कल्याण और समृद्धि प्रदान करे। गुरु साहिब का ज्ञान हमारे समाज को उज्जवल मार्गदर्शन से प्रज्वलित करता रहे।
भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निमंत्रण पर आधिकारिक यात्रा पर भारत पहुँचे। दिल्ली के केंद्रीय मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने उनका स्वागत किया। भूटान के प्रधानमंत्री की यात्रा दोनों पक्षों को हमारी अनूठी साझेदारी में प्रगति की समीक्षा करने और भारत और भूटान के बीच मित्रता और सहयोग के स्थायी संबंधों का विस्तार करने के तरीकों और साधनों पर चर्चा करने का अवसर है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने नागरिकता संशोधन विधेयक की अधिसूचना जारी होने पर केंद्र सरकार के रुख को स्पष्ट करते हुए कहा कि CAA से इस देश के अल्पसंख्यकों या किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि CAA में किसी की नागरिकता लेने का प्रावधान नहीं है।
माइनॉरिटीज या तो किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि CAA में किसी की नागरिकता लेने का प्रावधान ही नहीं है। CAA सिर्फ और सिर्फ तीन देश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से हिंदू, सिख, बौद्ध, क्रिश्चियन और पारसी, जो जैन और पारसी शरणार्थी आए हैं, इनको उनका अधिकार देने का कानून है।
पाकिस्तान, हम्म, बांग्लादेश। हम्म।
गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि CAA कानून कभी वापस नहीं लिया जाएगा। हमारे देश में भारतीय नागरिकता सुनिश्चित करना ये भारत का विषय है और भारत की संप्रभुता का निर्णय है। हम इससे कभी समझौता नहीं करेंगे।
CAA का कानून कभी वापस नहीं जाएगा और भारत की नागरिकता सुनिश्चित करना ये भारत का विषय है, भारत की संप्रभुता का निर्णय है। इसके साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते।
गृह मंत्री अमित शाह ने CAA की टाइमिंग पर विपक्ष द्वारा उठाए सवाल पर कहा कि सारे विपक्षी दल झूठ की राजनीति कर रहे हैं, इसलिए टाइमिंग का महत्व नहीं है। विपक्ष तुष्टिकरण की राजनीति कर वोट बैंक को मजबूत करना चाहता है।
सारे विपक्षी दल, ओवैसी हो, राहुल गांधी जी हो या अरविंद केजरीवाल हो या ममता जी हो, ये झूठ की राजनीति कर रहे हैं। इसलिए टाइमिंग का महत्व नहीं है। भारतीय जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोषणा पत्र में कहा है कि हम CAA लेकर आएँगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के जो शरणार्थी है उनको नागरिकता देंगे। तो भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा बहुत स्पष्ट है और वो एजेंडे के आधार पर हमें बहुमत मिला है। 2019 में ही ये बिल संसद के दोनों सदनों ने पार कर दिया। उसके बाद कोविड के कारण थोड़ा लेट हुआ। अब टाइमिंग का क्या महत्व है?
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि ममता बनर्जी बांग्लादेश से आए बंगाली हिंदू का अहित ना करे, वे इसे लेकर खौफ पैदा कर रही है।
मैं ममता जी को करबद्ध निवेदन आपके इस कार्यक्रम के माध्यम से करना चाहता हूं। पॉलिटिक्स करने के हजारों मंच है, प्लीज बांग्लादेश से आए हुए बंगालू, बंगाली हिंदुओं का हित मत करिए। आप खुद बंगाली हैं। बांग्लादेश से जो बंगाली हिंदू आए हैं इनको नागरिकता देने के लिए एक कानून है। ममता जी को मैं खुली चुनौती देता हूं, इस कानून की धारा में से किसी की नागरिकता छीनने की एक धारा वो बता दे सार्वजनिक रूप से। वो खौफ पैदा कर रही है, हिंदू और मुसलमानों के बीच में विखवाद कराना चाहती है, अपनी वोट बैंक का कंसोलिडेशन करना चाहती है। ममता जी इसको मत रोकिए, करने जैसा काम है, घुसपैठ रोकिए।
केरल, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल द्वारा कहे जाने पर कि वे अपने राज्यों में सीएए लागू नहीं करेंगे, इस सवाल पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 11 में संसद ने नागरिकता के बारे में कानून बनाने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारत की संसद को दिया है।
हमारे संविधान के अनुच्छेद 11 में संसद ने नागरिकता के बारे में कानून बनाने का अधिकार केवल और केवल भारत की संसद को दिया गया है। एक केंद्र का विषय है, केंद्र और राज्यों का साझा विषय नहीं है। तो नागरिकता के बारे में कानून और कानून का इंप्लीमेंटेशन, वो दोनों हमारे संविधान की 246/1 अनुच्छेद के माध्यम से इसको शेड्यूल 7 में डाला गया है, जो केंद्र की, इसकी तमाम शक्तियां केंद्र को दी गई है।
गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि सीएए के कानून को भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाई है और इसे वापस करना असंभव है। हम पूरे देश को जागरूक करेंगे जिससे कि वापस लेने वाले लोगों को कोई स्थान ही ना मिले। उन्होंने कहा कि संविधान के अनुच्छेद 14 में दो अपवाद रखे गए हैं। एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है, दूसरा कानून के उद्देश्यों के साथ लॉजिकल संबंध होना चाहिए।
इंडिया अलायंस सत्ता में नहीं आना है। मैं आज आपके चैनल पर कहना चाहता हूं, सीएए के कानून को भारतीय जनता पार्टी की सरकार लाई है, नरेंद्र मोदी सरकार लाई है, इसको रिपील करना असंभव है। हम पूरे देश को जागरूक करेंगे और रिपील करने वालों को कहीं पर स्थान ही न मिले ऐसी स्थिति होगी। और जहां तक असंवैधानिक होने का सवाल है, वो आर्टिकल अनुच्छेद 14 का हवाला देते हैं, वो भूल जाते हैं कि अनुच्छेद 14 में दो अपवाद रखे हुए हैं। एक रीजनेबल क्लासिफिकेशन का अपवाद है और दूसरा कानून के उद्देश्यों के साथ लॉजिकल संबंध होना चाहिए।
तो वो आर्टिकल 14 का वायोलेशन नहीं करता है।
गृहमंत्री अमित शाह ने कहा कि सीएए आदिवासी क्षेत्रों की संरचना और अधिकारों को कमजोर नहीं करेगा या नहीं बदलेगा।
ट्राइबल कंपोजिशन और उनके अधिकार को हम जरा भी डाइल्यूट नहीं कर रहे हैं। हमने एक्ट में ही प्रोविजन कर दिया है कि जहां पर भी इनर लाइन परमिट है और जहां संविधान की छठी सूची में जो क्षेत्र शामिल किए गए हैं, इन पर वहां पर सीएए नहीं लागू होगा और वहां के एड्रेस वाला एप्लीकेशन भी ऐप में अपलोड ही नहीं होता है।
सीएए को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के हिंदू शरणार्थियों पर दिए विवादित बयान के बाद उनकी हर तरफ आलोचना हो रही है। इस मामले पर हिंदू शरणार्थियों ने केजरीवाल के घर के बाहर विरोध प्रदर्शन किया। सीएए को लेकर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि पाकिस्तानी हिंदू शरणार्थी के कारण दिल्ली में चोरी, रेप और अपराध की घटनाएं बढ़ेंगी। उनके बयान के बाद हिंदू शरणार्थी भड़क गए हैं। हिंदू शरणार्थियों ने केजरीवाल के घर के बाहर प्रदर्शन किया है।
केजरीवाल माफी मांगे बस और कुछ नहीं। माफी मांगे, नागरिकता मिलना चाहिए, नागरिकता मिलनी चाहिए। केजरीवाल माफी माफी मांगना चाहिए केजरीवाल।
जब केजरीवाल ने हमें दस साल कुछ दिया नहीं है, एडमिशन की साइन भी नहीं दी है बच्चों की, तो हमसे क्यों छीन रहा हमारा हकूक, हमारा हक क्यों छीन रहा है? केजरीवाल माफी मांग लो बस।
जो वीजा वीजा लेके आए हैं सब यहाँ पे कानून भारत सरकार ने बुलाया, उनको नागरिकता मिल रही है, उनके हितों के लिए काम हो रहा है, तो केजरीवाल को पता नहीं क्या हो रहा है।
उसने जो बयान दिया है, घुसपैठिया हमें करार दिया है, हमें चोर करार दे दिया है, हमें बहुत दुख हुआ। हमें इतना दुख हुआ है जो पाकिस्तान में हमारे साथ अत्याचार होता था, ये भी ज्यादा दुख हुआ जो कल उसने हमें चोर, हमें घुसपैठिया, हम क्या घुसपैठिए नजर आ रहे हैं उनको? अगर घुसपैठिए हम होते तो ऐश करते।
तो हमारे मुख्यमंत्री केजरीवाल जी कह रहे हैं कि ये लोगों को नागरिकता देंगे तो ये डाकू बन जाएंगे, ये चोरियां करेंगे, बलात्कार करेंगे। आज तक हमने क्या किया बोलिए? 2011 से आए हुए हैं, हमें 12 साल हो गए दिल्ली में रह रहे हैं, हमने कोई कोई ऐसी चोरी की हो या हमें कोई ऐसा वो कांड किया हो, हमें आके बता दीजिए कि ये आपने कांड किया है। हम जुम्मा आ रहे हैं, हमको सजा दो, हमको जेल में डाल दो।
भाई बहन छोड़ के आए, हमारे को नागरिकता चाहिए, नागरिकता चाहिए।
हमारी ये है, केजरीवाल ने हमारा विरोध किया है, हम बोलते हमारा विरोध ना करे।
और सीएए पर विपक्ष के आरोप पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि वो विपक्षी दलों की सोच से दुखी हैं। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल हिंदुओं को गाली दे रहे हैं, लेकिन जब पाकिस्तान में हिंदू बेटियों का विवाह समारोह के दौरान अपहरण कर लिया जाता है तब वे कभी नहीं बोलते।
अरविंद केजरीवाल साहब हिंदुओं को गाली दे रहे हैं, कभी इनकी जुबान नहीं खुलती। जब पाकिस्तान में हिंदुओं की बेटी को मंडप पर से उठा जाता तब तो इनकी गाली, इनकी जुबान नहीं खुलती, लेकिन वो पीड़ित वहां उसको सहारा पाकिस्तान में नहीं मिलता, वो भाग करके हिंदुस्तान नहीं आएगा तो कहां जाएगा? और वो आया तो हिंदू है, इसका मतलब वो चोर है, हिंदुओं को चोर कह रहे हैं।
रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। यहाँ पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जिस तरह के बयान सामने आ रहे हैं उस पर यहाँ पर दुख जताते हुए गिरिराज सिंह। रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होते हैं।
मुथूट फाइनेंस भारत का नंबर वन सबसे भरोसेमंद financial services brand. Gold loan के लिए अभी कॉल करें one eight hundred three one three one two one two.
क्या लड्डू, हम यहाँ बैठे बैठे पैसे बना सकते हैं।
गाइस, मैं तुम्हारे बिजनेस आइडिया का बड़ा फैन हूं। अब बिजनेस चाहे जो भी हो, एसबीआई का करंट अकाउंट तो चाहिए ना। एसबीआई करंट अकाउंट से सिंप्लीफाइड बिजनेस ट्रांजैक्शंस और ग्रेट कस्टमर सर्विस। एसबीआई, देश का fan.
Delivery boy has picked your order.
अरे भाई पता है भूख लगी है, तीस मिनट का मैसेज नोटिफिकेशन आया था ना।
मैसेज के सहारे थोड़ी बैठ सकते हैं।
कल आपने कुछ शेयर्स बेचे थे ना?
हाँ, तो?
तो चेक किया?
मैसेज आया तो था।
सिर्फ मैसेज काफी नहीं है। आप शेयर मार्केट में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं ना, तो स्टॉक एक्सचेंज से आए एसएमएस या ईमेल को अपने डीमैट अकाउंट और बैंक स्टेटमेंट के साथ भी टैली कीजिए।
बेटा भूख में ना दिमाग बंद हो जाता है।
सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर।
ब्रेक के बाद स्वागत है। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज असम के कोकराझार में एक सार्वजनिक रैली को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि सारी दुनिया ने मान लिया है कि इस बार के चुनावों में एनडीए की ही सरकार पूर्ण बहुमत के साथ बनने जा रही है। केंद्र में लगभग 10 वर्षों से पीएम मोदी के नेतृत्व में सरकार चल रही है। जब कांग्रेस की सरकार होती थी तो एक दो साल में ही उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लग जाते थे, मगर इन 10 वर्षों में मोदी की सरकार के एक भी मंत्री के दामन पर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं है।
दस वर्षों तक हम लोगों ने सरकार चलाई है मोदी जी के नेतृत्व। इसके पहले भी केंद्र में काम करते हुए आपने कांग्रेस की सरकारों को भी देखा होगा। दोनों में सबसे बड़ा अंतर क्या है? कांग्रेस की सरकारों पर साल दो साल में ही भ्रष्टाचार के आरोप लग जाते थे, लेकिन दस वर्ष का समय गुजर जाने के बावजूद भी मैं दावे के साथ कह सकता हूं, चाहे भारत हो अथवा दुनिया का कोई देश हो, उंगली उठाकर नहीं कह सकता है कि हमारे प्रधानमंत्री अथवा उनकी कैबिनेट के किसी मंत्री के दामन पर कोई भ्रष्टाचार की दाग लगी हुई हो, यह दुनिया का कोई व्यक्ति नहीं कर सकता।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने विकसित भारत कार्यक्रम के तहत आईआईटी गुवाहाटी में आयोजित एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया। केंद्रीय वित्त मंत्री ने इस संस्थान में छात्रों को संबोधित करते हुए उनसे कहा कि अगर 10 वर्षों में मोदी सरकार इतना कुछ कर सकती है तो दो तक हम बहुत कुछ कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि साल दो तक भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है।
You will see a better India, a developed India, when you are going to be in your middle age by 2047. Many of the school children will probably be in their peak productive years. A developed India is what we owe to each one of us. So I call upon all of you all to make sure that you spread the message of hope. If this can happen in 10 years, we can do a lot more towards 2047 so that you can live in a happy, proud, developed India.
OTT platform पर अश्लील कंटेंट को लेकर भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने बड़ी कार्रवाई की है। मंत्रालय ने 18 ओटीटी प्लेटफॉर्म्स, 19 वेबसाइट्स, 10 ऐप और सत्तावन सोशल मीडिया हैंडल्स को देश भर में ब्लॉक कर दिया है। केंद्र की ओर से ये एक्शन तब लिया गया है जब पूर्व में कई बार केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर की ओर से इस बारे में चेतावनी भी जारी की जा चुकी थी। आम आदमी पार्टी ने पंजाब में लोकसभा चुनाव के लिए पहली सूची जारी कर दी है, जिसमें आठ उम्मीदवारों के नाम हैं। संसदीय चुनाव के लिए पाँच मंत्रियों को अलग अलग सीटों पर उतारा गया है। मौजूदा सांसद सुशील रिंकू पर फिर से विश्वास जताकर उन्हें जालंधर से टिकट दी गई है। इसके साथ ही पिछले हफ़्ते आम आदमी पार्टी में शामिल होने वाले गुरप्रीत सिंह जीपी को भी फतेहगढ़ साहब से उतारा दिया गया है। बता दें कि पंजाब में आम आदमी पार्टी ने अकेले चुनाव लड़ने की बहुत पहले ही घोषणा कर दी थी। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी को एक बड़ा झटका लगा है। पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी और सांसद परनीत कौर भाजपा में शामिल हो गई हैं। बता दें कि परनीत कौर चार बार से पटियाला सीट से सांसद हैं। सबसे पहले वे 1999 में पटियाला से लोकसभा चुनाव जीती थीं और इसके बाद 2004, 2009 और 2019 में इसी सीट से चुनाव उन्होंने जीता। इसके अलावा ये 2014 से 2017 तक पटियाला से विधायक भी रही हैं। भाजपा का दामन थामने के बाद परनीत कौर ने कहा कि मोदी जी के कार्यों और उनकी नीतियों को देखकर मैं बीजेपी में शामिल हुई हूं।
विकसित भारत चल रहा था प्रोग्राम, क्या क्या गरीब से गरीब और इंडस्ट्री तक उन्होंने जो नीतियाँ बनाई हैं और हमें हमारे जो आगे लेके गए हैं हमारे देश को, मुझे पूरा विश्वास है कि वो ही है एक शख्स जिनकी नेतृत्व में और भारतीय पार्टी जनता पार्टी की नेतृत्व में हम अपने बच्चों और अपने देश को सुरक्षित रख सकें और उनको आगे ले जा सकें। सो इस करके मैं भी इनके साथ जुड़कर एक हिस्सा बन के भारतीय जनता पार्टी की काम करना चाह रही हूँ। मैं धन्यवाद करती हूँ नरेंद्र मोदी जी का, नड्डा जी का।
और जानी मानी समाज सेवी सुधा मूर्ति ने आज राज्यसभा सदस्य के रूप में शपथ ली। राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने संसद भवन में नवनिर्वाचित सदस्य सुधा मूर्ति को शपथ दिलाई। इस मौके पर इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति और राज्यसभा में नेता पीयूष गोयल भी मौजूद रहे। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के दिन सुधा मूर्ति के मनोनयन का ऐलान किया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने अजीत पवार गुट से अंडरटेकिंग देने को कहा है कि वो चुनाव प्रचार में शरद पवार का नाम और उनकी तस्वीर का इस्तेमाल ना करें। शरद पवार गुट की ओर से शिकायत की गई थी कि अजीत पवार गुट अभी भी वोटरों से अपील के लिए शरद पवार के नाम और तस्वीर का इस्तेमाल कर रहा है। कोर्ट ने अजीत पवार गुट से इस बारे में दो दिन में अंडरटेकिंग दाखिल करने को कहा है। अगली सुनवाई 19 मार्च को होगी। दिल्ली दंगों के आरोपी उमर खालिद की जमानत याचिका पर दिल्ली की ककड़डूमा कोर्ट में सुनवाई 21 मार्च के लिए टल गई है। दिल्ली पुलिस ने जवाब दाखिल करने के लिए और वक्त दिए जाने की मांग की है। ये उमर खालिद की ओर से दायर दूसरी जमानत अर्जी है। इससे पहले एक बार उनकी जमानत याचिका खारिज हो चुकी है। संदेश खाली घटना के मामले में आरोपी और निलंबित टीएमसी नेता शेख शाहजहां को बशीरहाट कोर्ट में पेश किया गया है। ईडी ने शेख शाहजहां के खिलाफ जमीन हड़पने के मामले में संदेश खाली में शेख शाहजहां से जुड़े कई स्थानों पर छापेमारी की है। आपको बता दें कि शेख शाहजहां पर संदेश खाली की महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न करने और उनकी जमीनें हड़पने का आरोप है। ईडी ने पीएमएलए कानून के तहत शाहजहां पर केस दर्ज किया था, जिसके बाद इस मामले में कार्रवाई हो रही है। और मुंबई ने बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी जीत ली है। फाइनल मुकाबले में मुंबई ने विदर्भ को एक सौ उनहत्तर रन से मात दी। 538 रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए विदर्भ की टीम तीन सौ अड़सठ रन बनाकर आउट हो गई। मुंबई के 19 वर्षीय खिलाड़ी मुशीर खान को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। वहीं मुंबई के ही तनुष कोटियन को प्लेयर ऑफ द सीरीज चुना गया। तनुष ने इस सीजन में 500 से ज्यादा रन बनाए और 29 विकेट हासिल किए हैं।
खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।